तो दोस्तों, जैसे मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि जितनी भी डार्क पेंटिंग्स या black paintings हैं Francisco Goya की, उसको मैं डिकोड करने की कोशिश करूंगा और एक एक करके उन चौदह पेंटिंग के बारे में बात करूंगा। सबसे पहली पेंटिंग अभी हमारे सामने है और इस वीडियो को फेस कैम ना बनाने की एक वजह है कि आपका सारा ध्यान इन पेंटिंग्स पर हो। ये पेंटिंग्स आपको डिस्टर्ब कर सकती हैं, तो अगर आप ऐसी चीज़ें देखकर डिस्टर्ब हो जाते हो तो आपको ये वीडियो नहीं देखनी चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर, इस पेंटिंग का नाम है Átropos/Las Parcas. ये बहुत पहले 1870 के आसपास कैनवस पे उतार ली गई थी दीवार से। Francisco Goya, जो एक बहुत पुराना प्राचीन काल में कह सकते हैं आप, रोमांटिक पेंटिंग बनाने वाला चित्रकार था, लेकिन उसने अपने अंतिम समय में कुछ डार्क पेंटिंग्स बनाई थी, जैसे कि आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा। तो वो कुछ कहना चाहता था इन पेंटिंग के ज़रिए। आइए जानते हैं कि वो क्या कहना चाहता था। जैसे कि इस पेंटिंग का नाम बोलता है, और मैं आपको बता दूं कि Francisco Goya ने इन पेंटिंग्स का कोई नाम नहीं रखा था। बाद में उसके मरने के बाद इन पेंटिंग्स को निकाला गया और अभी ये शायद कहीं एग्जीबिशन में लगी हो। इस पेंटिंग का नाम है Átropos/Las Parcas, जैसे मैंने आपको कहा। ये ग्रीक माइथोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। ये जो तीन आप गॉडेस देख रहे हैं, या ये फीमेल कैरेक्टर कह सकते हैं आप, ये बिलोंग करता है, ये करती हैं ग्रीक माइथोलॉजी से, और इनको द मोयराई भी बोलते हैं, द थ्री फेट्स भी बोलते हैं। जिंदगी के तीन चरणों पर इनका चित्रण किया गया है। सबसे पहला जो आप देख रहे हैं, इसको बोलते हैं क्लोथो। क्लोथो कहा गया है इसे। ये देवी है जन्म की, जिसे द नाइन्थ भी कहा जाता है। ये देवी है जब बच्चा अपनी माँ के पेट में होता है, नौवां महीना होता है, उस चीज़ की देवी इसे कहा गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इन पेंटिंग्स में देवी जैसा चित्रण तो बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत ही भयानक पेंटिंग बनाई गई है। इनके फेसेस बहुत ही अगली बनाए गए हैं, इसीलिए शायद ये डार्क पेंटिंग्स हैं। यहाँ पर जो आप देख सकते हैं, ये जो पहली जो गॉडेस है, जिसको मैंने क्लोथो कहा है, स्पिनर जिसे आसान भाषा में आप कह सकते हैं, यहाँ पर ज़िंदगी को एक कपड़े के उसमें दिखाया गया है। रियल में जो मोयराए हैं, जो तीनों देवियां हैं, उनके हाथ में जो पहली देवी है उनके हाथ में एक डिस्टैफ, एक ऐसा टूल है जो कि कपड़ा बुनने के काम में आता है। लेकिन Francisco Goya ने इसको चेंज करके, अगर मैं इसको और जूम करूं, एक नवजात शिशु का रूप दिया है। ये एक नवजात शिशु है, मतलब ये ज़िंदगी की शुरुआत को दिखाता है।
और ये कपड़े से बिल्कुल अटैच्ड है। अब आप देखेंगे यही कपड़ा इस बीच वाली गॉडेस के पास जा रहा है और इसको कहा जाता है लैकेसिस। ये देवी ये डिसाइड करती है ग्रीक माइथोलॉजी में कि किसी भी व्यक्ति की ज़िंदगी कितनी चलेगी। जो पहली देवी है वो डिसाइड करती है कि उसका जन्म कैसे होगा, जन्म होगा या नहीं होगा। उसके बाद जो सेकंड गॉडेस यहाँ पर दिखाई गई है वो ये डिसाइड करती है कि उसकी ज़िंदगी कितनी चलेगी, ये कपड़ा कितना चलेगा। तो ये देवी जन्म की देवी है, ये ज़िंदगी की, जिसको क्लोतो कहा गया है और इसे रोमन माइथोलॉजी में नोना भी कहा गया है। इसको नोना, इसको नोना कहा गया है, द नाइन्थ, और इसको डेसिमा कहा गया है, द टेंथ, जो कि ज़िंदगी की जो ड्यूरेशन है, लाइफ टाइम, लाइफ स्पैन जो है उसको डिसाइड करती है। लास्ट में आप जो देखेंगे इसको कहा गया है Átropos, Átropos मोर्टा आप कह सकते हैं, the dead one, Roman mythology में द डेड वन, जो गॉडेस ये डिसाइड करती है कि किसी की मौत कब होगी। आप ध्यान से देख सकते हैं इन गॉडेस के हाथ में एक कैंची है, तो ये उस कपड़े को काट देती है। तो ये एक जीवन के चक्र को दिखाया गया है कि जन्म कैसे होगा, कितना चलेगा और मृत्यु कब और कैसे होगी। आप ध्यान देंगे कि ये पेंटिंग जो ये दिखाई गई है पूरी ज़िंदगी का चक्र है वो धरती से टच नहीं है, हवा में है। और यहाँ पर एक चौथा कैरेक्टर भी देखने को मिलता है। ऐसा माना जाता है कि ये प्री मैथ्यूस या ऐसे कुछ एक कैरेक्टर है, एक टाइटन गॉड है, इसको एक टाइटन गॉड का दर्जा दिया गया है, लोग मानते हैं ऐसा। हालांकि इसका कोई वर्णन या पुख्ता ऐसा कुछ तो है नहीं, लेकिन ऐसा कहा जाता है ये प्री मैथ्यूस है, the titan god of fire, जिसने ओलंपस से आग चुराई थी और सिविलाइजेशन बनाई थी, जिसने एक क्ले से पूरी दुनिया बनाई थी। उसको श्राप दे दिया गया था आग चुराने के लिए, क्योंकि ओलंपस के यहाँ से उसने आग चुराई थी, तो उसको गिद्धों को खाने के लिए छोड़ दिया गया था। इसको, इसकी जो मौत हुई थी वो गिद्धों के द्वारा खाने से हुई थी, ऐसा लोग मानते हैं। वो यहाँ पर एक लेंस लेकर है जो कि ये दिखाता है कि वो इस जीवन काल को जान रहा है, वो ये चीज़ जो जान रहा है इस चीज़ को कि किसी की, इस किसी की मृत्यु कैसे है, जन्म कैसे है, और उस पूरे जीवन चक्र को ये जान रहा है। शायद यही इसका मतलब है। ऐसा हो सकता है कि इसका और कोई भी मतलब हो, लेकिन जितने भी एक्सपर्ट और जितने भी लोगों ने अभी तक इसका यही मतलब निकाला है।
ये पेंटिंग्स अगली जानबूझकर बनाई गई हैं। ये काली और ऐसे डरावनी जानबूझकर बनाई गई हैं, इसीलिए ये dark paintings हैं। इसका कोई सीक्रेट मतलब भी हो सकता है। मैंने बहुत कोशिश की इन पेंटिंग्स को जूम करके इनकी एक एक चीज़ डिकोड करने की, और जो भी चीज़ अभी मेरी रिसर्च से निकली है वो मैंने आपको बता दी। ये द मोराई है, द थ्री फेट्स, जो कि जीवन चक्र को बताते हैं। आगे और पेंटिंग्स को भी मैं डिकोड करने की कोशिश करूँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, और मैं मिलता हूँ आपसे अगले एपिसोड में। नमस्कार।